Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel BWP Desi Tarka. आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि सबके फेवरेट होते हैं। आज हम बनाएंगे chapli kabab. Recipe बनाने के लिए मैंने मटन लिया है, ये मेरे पास बोनलेस मटन है, हड्डी के बगैर लिया है। अब हम इसका कीमा बनाएंगे। ये कीमा हमारा तैयार हो चुका है। ये 2 kg हमारे पास कीमा है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब कीमा हमारा तैयार है। अब हम बाकी के इंग्रेडिएंट जो हैं वो इसमें शामिल करते हैं। ये एक मेरे पास बड़ी प्याज है जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। आप इस तरीके से चॉप कर लें और इसका जो फालतू पानी है वो आप हैंड की मदद से दबा कर निकाल दें। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। ये मेरे पास 2 बड़ी टमाटर थी जिसे मैंने फाइनली चॉप किया है। आप इस तरीके से बारीक बारीक चॉप कर लें, वो हम इसमें डाल देंगे। ये हमारे पास सब्ज़ मिर्चें हैं जिसे हमने फाइनली चॉप कर लिया है, आप इसे शामिल कर दें। अब आप हैंड की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। बाकी के मसाले जो हैं हम इस बाद में शामिल करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इसमें अब मसाले शामिल करें। ये हाफ़ टी स्पून मेरे पास नमक है, आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी शामिल कर सकते हैं। ये 1 टेबल स्पून मेरे पास गरम मसाला है। हाफ़ टेबल स्पून जो है वो ब्लैक पेपर, हाफ़ टेबल स्पून जो है वो chilli flakes, half table spoon red मिर्च, 2 टेबल स्पून जो है वो खुश्क धनिया ग्राइंड किया हुआ। ये 4 से 5 चम्मच जो है इसमें कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे। अगर आपके पास मकई का आटा हो तो आप वो भी शामिल कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून जो है वो साबित ज़ीरा, हाफ़ टेबल स्पून जो है वो भुना हुआ पिसा हुआ ज़ीरा। अब हैंड की मदद से आप इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। आपने इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है। आप सारे मसाले जो हैं वो अपने टेस्ट के मुताबिक भी इसमें शामिल कर सकते हैं। अब हम इसमें 2 अंडे शामिल कर देंगे। अब अंडे शामिल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद 1 घंटे के लिए कवर करके रख दें। सारे मसाले डाल के मिक्स कर लिए। अब इसमें सब्ज़ धनिया डाल दें। ये बारीक चॉप किया हुआ सब्ज़ धनिया। अब हम इसे अच्छे से दोबारा मिक्स कर लें। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ऊपर से कवर करके आप इसे फ्रीज़र में रख दें 1 घंटे के लिए। फिर हम इसके कबाब बनाएंगे। इसे फ्रीज़र में रखे हुए 1 घंटा हो गया। अब हल्का सा पानी लगाकर हैंड को इसके chapli kabab बना लें। आप इस तरीके से ले लें थोड़ा सा। आप जितने बड़े chapli kabab बनाने हो आप उतना ही मिक्सचर ले लें।
हम इस तरीके से इसके chapli kabab बना लेंगे। आप प्लेट में रख के भी इस तरीके से सेट कर सकते हैं। आप जितना मर्ज़ी बड़ा चाहें chapli kabab बना सकते हैं। ये देखें हमने सारे chapli kabab जो हैं वो बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप इसे एक एक करके इस तरीके से फ्राई करते जाएं। आप इसे आराम से ऑयल में डाल दें। ये ऑयल हमने पहले से गर्म किया हुआ है। आप इस तरीके से इसके ऊपर घी डालते जाएं। ये हमारे chapli kabab एक साइड से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसको पलट लेंगे। आप एक बात का ध्यान रखें, फ्लेम जो है वो मीडियम होना चाहिए। अगर हाई होगा तो हमारे chapli kabab जो हैं वो अंदर से पकेंगे नहीं। आप देखें इनका कितना खूबसूरत कलर आ रहा है, ब्राउन कलर का। इस तरीके से ये फ्राई होते रहेंगे। सारे chapli kabab जो हैं वो हम इस तरीके से फ्राई करते जाएंगे। ये देखें कितना खूबसूरत कलर आया है। हमारा chapli kabab जो है वो तैयार है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखें हमारा दूसरा chapli kabab भी तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप इस तरीके से टमाटर लगाकर भी chapli kabab फ्राई कर सकते हैं। ये आप सिंपल भी फ्राई कर सकते हैं। आप इस तरीके से डालते जाएं एक एक करके। आप इस तरीके से ऑयल जो है वो इसके ऊपर डाल लें। ये एक साइड से फ्राई हो गया। अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। ये देखें इसका कितना खूबसूरत कलर आ गया एक साइड से। दूसरी साइड से भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब हमारा एक साइड से फ्राई हो जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। ये देखें हमारे कबाब जो हैं वो अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे डिश में निकाल लेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह हमारे chapli kabab जो हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। इंशाअल्लाह आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली न्यू वीडियो जो है वो आप तक बआसानी पहुँच सके। न्यू वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।